चलो बेटे हमारी माता है बहने भी बैठी है तो कुछ आप लोगों के लिए भी हो जाए बिल्कुल बेटे बिल्कुल हो जाए आपके मतलब की भी बात हो जाए एक दुम बड़ी प्यारी आई थी और भाया लोग भी सुनेंगे आपको भी बड़ा अच्छा लगेगा रोशनी जी बड़ी प्यारी धुन जिसको बड़े प्यार से आप आएंगी फिल्म का नाम है नदिया के पार और उसमें गीत बजा के आए गुंजा उसे दिन तेरी सखिया आए गुंजा, तुला बड़ेव मुझा, तुला आए! आए गुंजा खनगी वते ही कि करती थी क्या बात हो कि कहती थी तोरे साथ से जलने को तो आदे हम तोरे साथ हो साथ अगूरा तब तक जब तक के साथ अगूरा तब तक जब तक पूरे ना हो फेर साथ हो तो अब ही तो अमरी आली है मरिया अब ही तो अमरी आली है ओ मरिया अब ही तो अमरी आली है ओ मरिया अब ही तो अमरी आली है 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 कटी सुने ये तो धुन कह रही है और देखे सिदेशों बाबा की दया देखिए तीस नारीक से बराबर हम लोग गा रहें जन्मा श्टमी से एक दिन केवल मुझे रेस्ट मिला है बस और कहां कहां से हम लोग सपर कितना कितना करते हैं गाडी में ही ना आना दोना खाना पीना सब होता है लेकिन जब मंच पर आ जाते हैं इन में बोलने की शक्ती नहीं रहती नमस्ते करने कभी मन नहीं करता है लेकिन राक में जब मंच पर आते हैं तो वो क्रपा कर देते हैं उनकी दया हो जाती है पर आप सुन पा रहे हैं तो मुझे विश्वा से अच्छा लग रह सती सुलोचना सती सीता सती राधा सती शैब्या और एक सती जिसका नाम है सती सावित्री रश्णी जी सावित्री को ले रही हूं बाकी सबाब के लिए छोड़ रही हूं मैं कोई गीत कट्पी जैसा नहीं गाना चाहती सती सावित्री को पता है कि इतने दिन इतने बचकर इतने मिनट पर मेरा पती मर जाएगा लेकिन फिर भी उसका पती के प्रती प्रेम देखिए उसने उसी सत्यवाम से शादी की जो लकडियां काटता है जादी हुई, लकडियां बाटने पती एक दिल जंगल को जाने लगा, सावित्री जान गई कि आज मेरा पती मर जाएगा सावित्री ने का स्वामी आज मैं भी आपके साइच चलूँगी सत्यवान निकाँ वैसे नहीं जाती है जाना चाहती है अगर जाना चाहती है तो चल सत्यवान के साथ गई सत्यवान ने लखडी के सामने जब सद्वान को ले जाने है तो यह मुराज पीछे सावित्री जाने लगे सावित्री पीछे जा रही हैं अपना काम करने दीजे जए भी को यह दूर आ गई को वरदान मांग ले सावित्री ने का इनको नहीं दे रहे हो तो मुझे एक वर्दान दे दिजिए कि मेरे सास ससुर अंधे हैं उनकी आखे आ जाए यम्राज ने का जा ऐसा हो जाए अब फिर नारी चलने लगी यम्राज ने का आप क्यों चली आ रही आप क्या चाहिए चल अगर आ गई तो एक वर्दान और मंग ले सावित्री ने का मेरा पती तो आप देंगे नहीं ऐसा करिए कि आप मेरे पती का और सास ससुर का खोया हुआ राजपाठ दे दिजिए यम्राज ने जोके में का जा ये भी मिल गया पिर भी सावित्री नहीं मानी और पीछे पीछे चलने लगे ये मराज ने का आप चली आ रही इतनी दूर आ जाएगी वापस लटना मुश्किल हो जाएगा चल अपने पती को छोड़कर पोई आखरी वर्दान मांग ले सावित्री ने का माराज पती को तो नहीं दे रहे आप मुझे सव पुत्र होने का वर्दान दे दीजिए यम्राज ने जोके में का जा तेरे सव पुत्र हो जाए और बस सावित्री हसने लगी के लेगी माराज जिन से मेरे सव पुत्र होंगे उनको तो आप भी दिये जा र कि सावित्री को बड़ी चालाक निकली के आख की जोती सास ससुड़ेगी कि सावित्री सेमराथ में रहा कि आख की जोती सास ससुड़ेगी अखोया लाज भी मांग दिया आपकी जोती सास ससुड़ेगी खोया राज भी मांग लिया और मांग लिया उनके हित्र सुक और सरकाता जी भी मांग लिया आप जो पंती पड़ रही हूं विश्वास है आपको अच्छी लगेगी उतालिया भी मिलेगी आपकी जोती सास ससुड़ेगी खोया राज भी मांग लिया मांग लिया उनके हित्र सुक और सरकाता जी भी मांग लिया के मांग मांग के मुझे को फसा के के मांग मांग के मुझे को फसा के अपनी मांग को मांग लिया तो संग लेके जाओ बेटी अपना ये सैया के संग लेके जाओ बेटी अपना ये सैया और कब होना सूनी होई है तो होई एक लईया तो है गुईया तेरा देखे सैया तेरा के है गुईया तेरा देखे सैया तेरा पूरा वर्दान करो मेरे तरफ से के खंडगी और सावित्री को इस तरह उसका पती मिला पुस्तकों में मिलता है कि सावित्री ने अपने आधी उम्र अपने पती को दे दी कैसी कैसी देवियां जो अपने पती के लिए कराई पाल अपने एंगी और सावित्री कैसी को अपने लो अपने तरह जाँए कि खंट्ट्स्त के उसका आगा बढायां जागा जीत्री क कर दो व Ball खंगी ने ईए्ट्री को बढ़ाई।् हाँ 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 बर्या साथ चक सुना है आप लोगों ने हाँ ए शुद्र सा टुकरा आपके माते है आया बेने और फिर में दुनिया वालों ने काया है क्या ए गुंजा उस दिल तोरी सक्षिया काँ हाँ मुझे और याद आ गई बड़ी बैन की आपने का है मेरे पहले कीप का जवाब आप देखे लिजे आपने मैंने पहले का था आपने सवाल भी खुद किया है उसका जवाब भी आपने दिया था शेश माता जा रही है मगर मच्छ से पूछ नहीं वो कह रहा है मैं नहीं जलासर से पूछा वो कहा मैं नहीं जो कहानी आप ने कही है आप सुखारे या ना सुखारे क्रंठों में वैसी दूसरी कहानी नहीं मिलती है और मेरी आदत है मैं जूट नहीं बोलती हूँ विल्कुल में जो है, जो कि जूट बोलने वालों का पुरा हाल हुआ है, एक कहानी आपने बताई थी, तो एक कहानी लाने का प्रियास मैंने किया था, बाकी आप उसको माने या न माने क्योंकि कहते हैं, जब जवाब के पास पहुंचाओ, तो कलाकार वैसे भी नहीं मानता है अब मैं हिरन के बदले जवाब नारी दे दिया मैं नहीं कर सकती अगर मैं कर देती तो आप को ती तो क्या कर रही हो तो आप गुल जा इसने दिल पोरी सखिया और कर दी थी क्या बात और कोटी थी तो रही संगे चलने को और आगई तेने साथ तो साथ अधूरा चब तक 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 होगे ना पेरे साथ तो आप ही तो हमरी बादी है उमरीया आप ही तो हमरी बादी है उमरीया कि जरा तहले ठहल ये सुआनी सी टकल जरा देखर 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 वार ये के तो हमरी थी तो हमरीया सुनिये बात अच्छा तुपड़ा आपके माध्यम से आया है जो तुपड़ा आपने गाया है फिर कह रही हूं सामित्री की पूरी बात आपने बता दी आप कह रही के मैं रास्ता कात रहें आपने पूरा टुकरा का दिया और बाद में चलते चलते कह दिया कि लोग कहते कि आधी उम्र साहित्री की सत्यवाद आधी आधी की बात आपने भी कर दी वहां से जवाब न बन पाए विल्ली रास्ता इधर काट रही है उधर काट रही है सुनिये सती सांदली अपने पती को लिये एक वहशा के पास जा रही थी हाँ बर्ची में लाते हुए लिशी के पैर लग गया और जब पैर लग गया तो ब्याकल होकर उन्होंने स्राप दे दिया कि जा सूरज निकलते ही तेरे पती के प्राण निकल जाएंगे उधर सांदली ने भी फ्रण कर लिया कि अगर ऐसा है और मेरे पति तुम्हें शक्ती है तो मैं सूरज को निकलने ही नहीं दूँगी देखिए मैं ये काम नहीं करूँगी मैंने गंगा उतारा फिर वहां ऐसा नहीं था कुछ उसके आगे दूसरी कहानी मित्री बेंजी अर आप लें सावित्री की बात कि ये मैं सांदली की बात कर रही हूं सावार तू कह रही हूं क्या कि रोके पिया है बढ़ते कदब को कि आपका सवाल जवाब तुपड़े में है सावित्री ने वर्दान मागा यम ने दे दिया तो इदान सुनिएगा कहना और रोक दिया है बढ़ते कदब को और चक्र समय का रोक दिया सावित्री ने और रोक दिया बढ़ते के पिधान को किसी और सथी के पसमे नहीं था सूरज को ना निकल ले देना पिधी के फिधान को चैलेंज कर दिया तो कह रही हूं क्या के रोक दिया बढ़ते के फिधान को और लग की गती को रोक दिया और जब रोका सूर को निकलने से तो बड़ी बढ़ते अरे रोक रोक से करम सब भी गड़ाओ क्योंकि एक करम होता है के सूरज निकलना है तो निकलना है इसलिए कह रही हूं के रोक रोक के करम सब भी गड़ाओ सारा करम है रोक दिया तो कहना पड़ाओ कि करपा बचन बोली अनुसुया मैया सांडली ने जब सूरज को स्रार दे दिया कि तुम नहीं दिखलोगे माता अलुसुया के कहने पर स्राप मुक्त किया सती सांडली ने तो मेरी बात कह रही है अनुसुया मैया और पेती जीएगा तेरा तुरत ये सही क्या पात का मैं कह रही हूं के तेरा ये पती इस भून से जीवित हो जाएगा तो कहां कि ये सैया तेरा सुन कोई आ तेरा ये जो सैया है मैं महावर दूँ ये महावर दूँ महावर के भी तो अर्थ होते एक पैर में लगाने वाला महावर और एक महावर मैं महावर दूँ महावर दूँ महावर दूँ महावर दूँ महावर दूँ और अलसुया के आशिर्वाद से सारक प्रम सही हो गया और सती सांदली के पती भिन से वैसे के वैसे हो गए महावर दूँ महावर दूँ यह आपके तुकरे का प्रयास है बाकी मैं उल्टा सीधा कुछ नहीं करोगी यह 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 जहो करो झाल झाल